हेलो एवरीवन, जब हम सुबह उठते हैं तो हमको बहुत सारी परेशानी देखने को मिलती है। जैसे हमारे पैरों में बहुत गर्माहट निकलती है, पैरों में हमारे आग जैसी निकलती है और हमारे पैरों में दर्द रहता है, खासकर हमारे अंगूठों में दर्द रहता है और हमारे मसल्स यानी मांसपेशियों में ऐंठन देखने को मिलती है। जब हम ब्लड टेस्ट कराते हैं तो पता चलता है हमारे uric acid हमारा बढ़ा हुआ निकलता है। तो ये समस्या uric acid की वजह से होती है। जैसे शरीर पे लाल रंग हो जाते हैं, शरीर पे चकत्ते भी पड़ जाते हैं कभी कभी इसमें, और हमारे पेट में बहुत ज़्यादा constipation यानी हमको कब्ज की समस्या बनी हुई रहती है और जो जोड़े में दर्द हमारे बहुत ज़्यादा इसमें होता है, uric acid बढ़ जाता है। और खासकर जब जोड़ों में दर्द होगा तो उस स्थान पर थोड़ा सा डिस्कलरेशन हो जाएगा, यानी त्वचा के रंग में भी बदलाव हो जाता है। और इसके साथ में हमारी पूरी बॉडी में बहुत ज़्यादा दर्द तो होता ही होता है, यानी कह सकते हैं पूरी बॉडी में हमारे एकदम अजीब सी बेचैनी रहती है। और जो हमारे घुटने होते हैं यानी जोड़ होते हैं उनमें बहुत ज़्यादा गर्माहट निकलती है। तो ये सारे के सारे लक्षण हमारे क्या होते हैं, जब हमारा uric acid बढ़ जाता है तो ये कंडीशन देखने को मिलती है। अब हम देखते हैं अब हम कैसे इसको डायग्नोज करेंगे, यानी कैसा पता करेंगे कि हमारे शरीर में uric acid बढ़ा हुआ है। तो आप इसके सिंपल ब्लड टेस्ट करवा लीजिए, है ना। रीनल फंक्शन टेस्ट में ये इंक्लूड होता है, तो उसमें आप जब करवाएंगे तो uric acid आपका बढ़ा हुआ देखने को मिलता है। और इसके साथ में एक्सरे अगर करवाते तो वहाँ भी क्रिस्टलाइजेशन हमको देखने को मिलता है। MRI में भी इसको डिटेक्ट कर सकते हैं और CT scan वगैरह भी इसमें आराम से पता चल जाता है जब हमारी बॉडी में uric acid बढ़ा हुआ होता है। अगर uric acid की हमने मैनेजमेंट नहीं किया, अगर इसका उपचार नहीं किया तो हमको बहुत सारी और नई नई प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ सकती हैं, यानी बन सकती है। जैसे आपको हार्ट डिजीज हो सकती है, यानी आपके हृदय में कोई समस्या हो सकती है, खासकर जब आपका इसमें बीपी बढ़ने लगता है, जब हमारे uric acid बढ़ा हुआ होता है। और इसके संग आपको गुर्दे यानी किडनी में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आने लगती हैं। किडनी में जैसे आपको स्टोन बनने लगती हैं, गॉल ब्लैडर में जैसे पथरी या फिर स्टोन बनने लगती हैं, डाइजेशन पे भी इसका इफेक्ट पड़ता है और हमारे जैसे fatty liver होने के बहुत ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ये सब समस्याएं देखने को मिलती हैं। diabetes हमको बढ़ना प्रारंभ हो जाती है। तो अगर इनको साथ समय उपचार नहीं कराया, uric acid का मैनेजमेंट नहीं किया, तो ये सब नई नई बीमारी बहुत ज़्यादा यहाँ से जन्म लेने लगती है। अब हम देखते हैं uric acid बढ़ने के कारण कौन कौन से हो सकते हैं। देखो, uric acid हमारी बॉडी में बनता कहाँ से है? तो हम कभी कभी ऐसा होता है जब हम हाई प्यूरिन युक्त फूड जब ज़्यादा लेने लगते हैं तब उस कंडीशन में हमारे बॉडी में uric acid बढ़ जाता है। uric acid हमारे कहाँ से होता है? जब हमारे गुर्दे होते हैं इसको प्यूरिन युक्त जो भी फूड होता है उसको ब्रेक डाउन कर देते हैं और uric acid हमारा क्या होता है, यूरिन यानी पेशाब के माध्यम से बाहर निकलता रहता है। और uric acid हमारे प्यूरिन होता है, प्यूरिन एक जेनेटिकली सबस्टांस होते हैं, तो उसको ब्रेक डाउन से ये बन के टूटता है। कभी कभी जब हमारी बॉडी में बहुत ज़्यादा प्यूरिन युक्त सबस्टांस यानी फल हैं, फ्रूट हैं, वेजिटेबल्स हैं, कुछ और भी अभी डिस्कस उसके बारे में करते हैं कौन कौन से हाई प्यूरिन युक्त पदार्थ होते हैं, तो वो अगर आप ज़्यादा लेंगे तब उसकी कंडीशन ये होती है हमारी बॉडी में किडनी उसको प्रॉपर फिल्ट्रेट नहीं कर पाती है, जिसकी वजह से हमारे ब्लड में uric acid का लेवल बढ़ जाता है और ब्लड में जब uric acid का लेवल बढ़ जाएगा तो यह uric acid हमारे जोड़ यानी जो जॉइंट्स होते हैं उनमें क्रिस्टल के फॉर्म में वहां पे एकत्रित होते हैं, डिपॉजिट होने लगते हैं। तो इस कंडीशन को डिपॉजिट हो जाते हैं तो उसको आर्थराइटिस या gout के नाम से इसको क्या है जानते हैं। अब हम देखते हैं uric acid बढ़ जाता है तो उसको उपचार क्या करें, उसका ट्रीटमेंट क्या होना चाहिए। uric acid जब बढ़े हुए तो सबसे पहले आपका इसका ट्रीटमेंट तीन जो उसके थेरेपीज उन पे बेस्ड होता है। पहली बात, uric acid को हम क्या है बॉडी में कम फॉर्मेशन होने चाहिए, यानी प्यूरिन युक्त पदार्थ हैं, फ्रूट यानी जो वेजिटेबल्स हैं, फूड है, उनको कम कर दें। दूसरा जो है उसकी फॉर्मेशन जो हो रही है उसको कम करें, यानी जो हमारी बॉडी में uric acid का जो फॉर्मेशन मेटाबॉलिज्म थोड़ा डिस्टर्बेंस हो गया उसको इम्प्रूवमेंट करें। तीसरा, अगर क्रिस्टल्स हमारी बॉडी में बन गए हैं तो उसको बॉडी से फ्लैश आउट करें, यानी वो हल्के हल्के निकलना प्रारंभ कर दें। तब देखते हैं कहीं ना कहीं ओवरऑल उसको कंट्रोल और मैनेजमेंट किया जा सकता है। ठीक है, अब आपको सबसे पहले जिनमें सबसे ज्यादा प्यूरिन होता है उनको कम करना है। तो प्यूरिन सबसे ज्यादा कौन कौन से फूड में होता है, तो आपको मशरूम बिल्कुल नहीं आपको लेना है। मीट बेसिकली रेड मीट होता है, लेकिन आपको कोई भी आपको मीट है बिल्कुल आपको नहीं लेना है, मांस आपको नहीं लेना है। दूसरा, आपको अल्कोहलिक बेवरेज होते हैं, जैसे आपको बियर है बिल्कुल भी आपको नहीं लेना है, शराब है आपको बिल्कुल छोड़ना पड़ेगी। और इसके संग जो फली युक्त जो सब्जी होती है जैसे बीन्स वगैरह होती है बिल्कुल आपको बंद करनी पड़ेगी। पालक है, इसमें भी प्यूरिन पाया जाता है तो इसमें भी आपको बंद करना पड़ेगा। दाल से हैं जो भी हैं तो उनको भी आपको बंद करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये फूड हमने जो अभी आपको बता रहे हैं इनमें ज़्यादा प्यूरिन युक्त होते हैं। अगर इन फूड को ज़्यादा कंज्यूम करोगे, ज़्यादा सब्जी में उसमें लोगे तो हमारी बॉडी में uric acid का ज़्यादा फॉर्मेशन होगा। ठीक है, अब इसके साथ में कुछ आयुर्वेदिक दवाई हैं जिनकी वजह से उनको बिल्कुल कंट्रोल किया जा सकता है। तो आयुर्वेदिक में जैसे आपको कैसोर गूगल आता है, ठीक है, तो कैसोर गूगल की आपको 2 गोली सुबह दोपहर शाम खाना खाने के बाद गुनगुने पानी से आपको लेना है। दूसरे नंबर पे आपको लेना है जो आयुर्वेदिक वो है आरोग्य वर्धिनी बटी आती है, इसको 1 गोली सुबह दोपहर शाम आपको लेना है। और एक सिरप है, इसमें बड़ा इफेक्टिव है हमारे uric acid को मैनेजमेंट करने के लिए, वो हमारा है 10 मूलारिष्ट है। ठीक है, तो ये 3 चीज आपको डेली लाइफ में मेडिसिन है, इसको लेना है। चौथा जो हमने बताया था, जो फूड है उनको अवॉइड करना है, जैसे पालक है, मशरूम है, अल्कोहल आपको नहीं लेना है और रेड मीट आपको नहीं लेना है, फूल गोभी आपको बिल्कुल भी नहीं लेनी है, इसमें बीन्स आपको नहीं लेनी है, मशरूम आपको नहीं लेना है। तो इन सब्जियों को आप अवॉइड करें, देखना आपका uric acid बहुत जल्दी क्योर और ठीक हो जाएगा। ठीक है, इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंची होगी तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आपने अभी तक मेरे बेल आइकन भी इसको यहाँ से प्रेस कर दीजिएगा। ओवरऑल बात करने के लिए thank you, नमस्कार, जय हिंद।